नमस्कार, मैं Amrendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, पंचायत चुनाव को लेकर वो सारी इंफॉर्मेशन जो इस वक्त आप जानना चाहते हैं वो इस वीडियो के लास्ट तक अगर आप देखिएगा तो इस वीडियो में आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं सीधे तौर पे कि क्या पंचायत चुनाव आगे टल गया। एक लाइन में कहें तो बिल्कुल नहीं। सरकार ने अभी इसको लेकर जो है कुछ भी बयान नहीं दिया है। सरकार के बड़े-बड़े मंत्री, चाहे वो आलमगीर आलम साहब हों, चाहे मुख्यमंत्री ने खुद ही शुरुआती तौर पे सहमति जताई थी, कहीं ना कहीं तब जब सहमति जत-, जताई थी, ये मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इसके पीछे एक ठोस कारण है। और आप जानते हैं कि alltime publicindia हमेशा से बिना पक्षपात के आपको एक ठोस एनालिसिस आपके समक्ष रखती है। याद कीजिए जरा दोस्तों, राज्य निर्वाचन आयोग ने एसओपी जारी कर दिया था, यानी कि एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर जारी किया था। कहीं ना कहीं राज्य निर्वाचन आयोग ये चाहता था कि चुनाव जो है वो सही समय पर हो। सरकार की शुरुआती तौर पे सहमति के बाद ही यह स-, जो एसओपी जारी किया गया था, कितने लोग घूमेंगे, अ, कितने लोग किस, अ, कितने लोग घूम सकते हैं, कोविड प्रोटोकॉल क्या होगा, तमाम चीजें जो है उस वक्त जारी किया गया था। तो कहीं ना कहीं ऐसे में सवाल बहुत ही बड़ा और सवाल बहुत ही अहमियत वाला उठता है कि जब स्टैंडर्ड प्रोसीजर जारी कर दिया था तो उसके बाद बात आखिर कहां बिगड़ी। देखिए, एक प्रोसेस होता है, एक प्रक्रिया होती है। सरकार शुरुआती तौर पे जब निकाय चुनाव को लेकर, याद होगा आप सभी को कि सरकार ने फैसला लिया था कि दलगत नहीं होगा, तो फिर उसे पास किया, उसकी, अ, जो कैबिनेट से पास किया, फिर राज्यपाल के पास गया कहीं ना कहीं। लेकिन इस मसले में ऐसा नहीं हुआ। मंजूरी चुनाव को लेकर सरकार ने दी ही नहीं, अनुशंसा ही नहीं की है। ये हकीकत है। सरकार ने पंचायत चुनाव को लेकर अपनी अनुशंसा नहीं की है, तो आखिर दोष किस पे डाला जाए? देखिए, कोरोना एक ऐसी महामारी है जिसने कि सरकार को दो टर्म जो है डेट समितियों का कार्यकाल बढ़ाने के लिए एक तरीके से फोर्स किया, और उसके बाद सभी के मन में यह था कि जिस तरीके से कहा गया कि नवंबर दिसंबर में पंचायत चुनाव राज्य के अंदर होंगे। बिहार से सबक लेना चाहिए था झारखंड को, सीख लेना चाहिए था। मैं बोर्ड परीक्षाओं को लेकर भी कहूंगा और खास करके, अ, पंचायत चुनाव को लेकर भी कहूंगा। हाँ, रोजगार को लेकर तो दोनों सरकारें उसी तरीके की काम करती है, रोजगार बड़े स्तर पर दोनों सरकार नहीं दे पा रही है, तो कहीं ना कहीं सीख लेना चाहिए था मैनेजमेंट को लेकर कहीं ना कहीं कि किस तरीके से क्या करना है। अब अभी भी जो सरकार के मंत्री कह रहे हैं, राजेश, अ, जी जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, वो जब पिछले दिनों गोड्डा आए थे, उन्होंने कहा कि भैया पंचायत चुनाव सरकार जल्द कराएगी। अब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था रांची में, तो आलमगीर आलम साहब ने पंचायत चुनाव को लेकर कहा कि पंचायत चुनाव जल्द कराए जाएंगे, यानी कि अभी भी सरकार के स्तर पर इसे टाला नहीं गया है। अपना अपना लोग आकलन लगा रहे हैं कब होगा कब नहीं होगा, लेकिन ये इतना आसान भी नहीं है। अगर दिसंबर लास्ट तक सरकार इस पर घोषणा नहीं करती है तो कहीं ना कहीं दो चीजें होंगी। एक, साफ तौर पे नए मतदाता पत्र के जो नए मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम जो चला रही है राज्य निर्वाचन आयोग, तमाम उपायुक्तों को इससे रिगार्डिंग बोला गया है, पिछले दिनों बैठक में भी इस पर खास चर्चा हुई, तो फिर नया मतदाता जुड़ेगा, उसी के आधार पर चुनाव होगा, तो इसमें काफी वक्त लगेगा। बहुत सारी चीजें हैं, आरक्षण फैक्टर से लेकर परिसीमन तक, क्षेत्र बूथ अलॉटमेंट से लेकर बहुत सारी चीजें इसमें ऐड होंगी कहीं ना कहीं, क्योंकि आप सभी को पता है कि हर एक राज्य में जनवरी के जनवरी में जो है नए मतदाताओं की सूची जो है उपलब्ध कराई जाती है राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से, तो इसमें लंबा वक्त जो है वो लग सकता है, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। दोस्तों यही हकीकत है और मुझे लगता है कि इसमें जितना भी आप कह लें, चाहे कोई चैनल कह रहा है कि भाई आ, बाद में होगा, कोई कह रहे हैं कि मार्च में होगा, कोई कह रहे हैं कि जून तक जाएगा, कोई कह रहा है कि दिसंबर में शुरू हो जाएगा, लेकिन हकीकत इतना एनालिसिस करके, क्योंकि मेरे पास इंफॉर्मेशन जो आती है मैं उसको बहुत बारीकी से जांच करता हूं, तब आपके समक्ष उसको लाता हूं। मैंने बताया था पहले भी आपको कि अभी तक सरकार के तौर पे आधिकारिक रूप से टालने को लेकर कोई बयान नहीं दिया गया है। सरकार के तमाम मंत्री, पदाधिकारी, पदाधिकारियों को तो खैर पब्लिकली रूप से बोलने की इजाजत भी नहीं है इन सब मसलों पर, तो ये कहीं ना कहीं सरकार का सीधा मसला है और सरकार जैसे ही इसकी अनुशंसा करेगी तैसे ही राज्य निर्वाचन आयोग, जो कि पिछले दिनों बैठक जब हुई थी उपायुक्तों के साथ, तो उसमें जो राशि है मत मतपेटी से संबंधित दिक्कतें और खास करके एक फैसला तो ऑलरेडी राज्य निर्वाचन आयोग ले चुका है कि ईवीएम से राज्य के अंदर चुनाव नहीं होंगे, तो एक फैसला ऑलरेडी ले चुका है राज्य निर्वाचन आयोग। तो वैसे में मुझे लगता है कि यहाँ पर इस चीज को बेहद ही बारीकी से समझना होगा। राज्य निर्वाचन आयोग के तरफ से अंतिम तैयारियां चल रही है, बहुत सारी तैयारियां इस पर की जा चुकी है, बहुत सारी तैयारियां राज्य निर्वाचन आयोग अपने स्तर से करना भी चाहता है, लेकिन सवाल अभी भी बहुत ही अहम सवाल है कि राज्य में पंचायत चुनाव आखिर सरकार जो है कि कब तक ऐलान करेगी, यही यही मेन सवाल है कि आखिर पंचायत चुनाव कब ऐलान होगा। तो देखिए, मुझे अभी भी लग रहा है कि सरकार पंचायत चुनाव कराना तो चाहती है, एक नया खतरा ओमिक्रॉन को लेकर बहुत सारी चीजें अभी नहीं पता है। मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं अब इसका बड़ा इफेक्ट पड़ेगा। अभी तक देश के अंदर ओमिक्रॉन के केसेस जो हैं वो नहीं निकले हैं। अंतर्राष्ट्रीय उड़ान पर खास जो है ध्यान मुझे लगता है कि पब्लिक की है, क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन अभी भी जो बाहर से झारखंड आ रहे हैं लोग, उनको सेफ्टी बढ़ाने की जरूरत है। जांच के प्रक्रिया के तहत उनको आगे बढ़ना होगा, क्योंकि जांच होना चाहिए। जांच एक, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग होगी तभी ना ज़्यादा से ज़्यादा आप शुरुआती तौर पे ही उन पकड़ पाएंगे कि कौन लोग हैं कैसे। तो कहीं ना कहीं पंचायत चुनाव को लेकर मुझे लगता है कि हवा अभी मत आप दिमाग में रखिए। हाँ, बहुत सारे प्रत्याशी कह रहे हैं सर हम क्या करें, तो देखिए मैं भी बहुत पॉलिटिकली रूप से घूमता हूं और समझता हूं। देखिए पैसे उतने अभी मत खर्च कीजिए और प्रत्याशियों से अपील है कि आप जनसंपर्क करते रहिए, लोगों से मिलिए जुलिए। वैसे भी लोगों से मिलना जुलना कोई दिक्कत की बात नहीं है। कोविड प्रोटोकॉल का पालन कीजिए, भीड़ भाड़ लेकर मत जाइए लोगों के बीच, क्योंकि मैंने देखा है कि अब काफी बदला है वोटरों का मिजाज। अब गुप्त वोटर जो होते हैं वो बड़े अहम होते हैं पंचायत चुनाव में। बिहार में अभी मैं बहुत सारे जगहों पे अनुभव करके आया, गुप्त वोटर बहुत ही अहमियत रख रहे हैं। जो हवा बना रहे हैं, जो हल्ला कर रहे हैं वोटर, वो उतने ज्यादा अहमियत नहीं रख रहे हैं चुनाव में। गुप्त वोटर की भूमिका बहुत ज्यादा बढ़ गई है और कहीं ना कहीं जियो आने के बाद, डिजिटल क्रांति के बाद लोगों के मन में उत्सुकता भी है, तो साथ-साथ लोगों के मन में अपने जनप्रतिनिधियों के जवाबदेही से जुड़ा हुआ प्रश्नवाचक चिन्ह भी उनके आंखों के सामने हमेशा घूम रहा है। तो अभी पैसे खर्च ना करें, जनसंपर्क करते रहिए। जैसे ही ऐलान होगा थोड़े बहुत आप पैसे जो सरकार की गाइडलाइंस है उसके मुताबिक खर्च भी कर सकते हैं। प्रचार सामग्री में, बैनर पोस्टर पे अभी ज्यादा फोकस मत ना करें, अभी बस जनसंपर्क करते रहिए अपने अपने इलाकों में। सरकार जो भी निर्णय लेगी जरूर हम आप तक जो है पहुंचाने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।